नमस्कार शुप्रभातम चालिस दीवसिय महापूरस्तन ना भागरुपे आजे आपने गुरुदेवनु प्रवच जोईशु और ते पहला आओ सवने सत भुद्धी मडे सवनु कल्यान थाए सव ज्वल भविश्य नमार ग्यागरवदे ते विद्धी विभावना थी एक ग प्रायत्री महामंत्रा पदम दर्शितम येन तश्मै स्री गुरुवे नमा अध्यात्मिक काया कल्प के विरिते भागेक कल्प साधना सत्र 111 नू अती महत्व पूर्ण संबोधन पुज्य गुरुदेवे आपेलू छे तो एमनीज भासामा गायत्री मंत्र मारी साथे जोडे जोडे अम्भूर्भुवाह श्वाह तच्सवीतुर्वारेन्यम भर्गोदेवस्यदीमाहि धियोयो नाह प्रचोदयात् कल्प साधना आखरे छेशो जेना माटे में तम नहीं बोलावयाचे कल्प नोर्थ थाएचे परिवर्तन तमने बदलवानु मारू मन छे तमे अत्यार सुधी खुब दुखी जीवन जीवयाचे तो आवे सुखी जीवन जीवो तमे बिमार जीवन ने बदले अवे तंदू रस्त जीवन जीवो अत्यार सुधी आप खुब मुश्केलियो बड़ों जीवन जीवयाच magaz तो अवे आसते असावती जिन्दगी जीवो जो तमे उतरती कक्सानूं कमजोर अने उपेक्सित जीवन जीवया हो तो अवे तमे उपेक्सित जीवन जीवो तो अवे तमे उपेक्सित जीवन जीवो तो अवे तमे उपेक्सित जीवन जीवो तो अवे तमे उपेक्सित जीव आच्या हासे औने तमें प्रभावित थाई ना ही आवे आशो तो हवे वीचारिये क्या काया कल्प थाये के वी रिते इना माटे शूं कर्वू पड़े सामा ने रिते कल्प साधना माटे बदानमन माए वो ब्रहम होये छे के कल्प एटला व्रधमाथी जुवान बनी जवाए व्रधमादी जुवान बन्वुँ शक्या नथी कारण के प्रकृतीना नियमनी विरुधनी वात चे प्रकृतीना नियमोंने कोई बदली सकतू नथी सुर्य पूर्वमा उगे चे और पस्चिम मा आथ में चे कोई दिवस यहुँ बने खरू के सुर्य पस्चिम मा उगीने पूर्वमा आस्त थाए भगवाने प्रकृतीना नियमोंज एवा बनाव्या चे के जया सुधिश रूष्टी छे त्या सुधितेमा कोई पन फेर फार थस्चे नहीं कोई करी सक्षे पन नहीं एटले गरडो मानस जुवान बने एक यारे सक्यज नथी पूराणों मा कथा आवे छे के चेवन रूषी घरडा हता अने जुवान थेई गया तमे राजा ययातीनी वारता पन सांबडी असे के तेमने पुत्रनी जवानी लैली दियाने जुवान बनी गया लोकोई बव प्रायत नो कर्या यूरोप मा पन घणा प्रायत नो कर्या पन कोई व्रद आज सुदी जुवान थयो नी प्रकृती साथे बात बिलवी सक्यज नथी पेटले कोई ये पन आसा राख्वी ना जोईए कि आमे व्रद माथी जुवान बनी जैशू पन आपने एमू करी सक्ये कि जे बिमारियोंने आपने आमंत्र नापियों छे तेने आपने दूर भगाली सक्ये कारण कि ये प्राकृतिक नथी प्राणियों जन में छे अने मरे छे पन कोई बिमार अने कमजोर नथी होता जारे कमजोर यावे छे तो मोत ना मुखमा जता रहे छे बिमार अने असक्त जीवन जीवानू कोण पसंद करे असक्त अने बिमार जीवन एप प्रकृतीनी विरुधनी वात छे येने आपने दूर करी सकीये छी प्रकृती बदली सकाएच तमें जानों छो के मन हस्थिती नू नामज परिस्थिती छे मन हस्थिती जो मानस बदले तो परिस्थिती बदलाता वार नथिलाती बस आनू नामज काया कल्प छे आज काया कल्प छे तरमा तमारा मारहेली विचार करवानी शक्ती जो बदलाई जाए तो परिष्थिती आप मेड़े बदलाई जैसे कल्प साधनानों अर्थ तमारों द्रश्टी कोण चिंतन अन चरित्र बदलाई जै एज छे तमें इतियास भने आशो जेमा महान भक्तो थे गया के जे वो पहला खुब सामान्य जीवन जीवता आता परन तुझार एमने एमनु मन स्तर अन द्रश्टी कोण बदलियो तो ते हो क्या थी क्या पहुँची गया एमनी जिन्दगी केटली भव्य बनी गई जो एमने एमनी विचारवानी द्रश्टी ना बदली होत तो बाहय परिष्थिती सामान्य मानस जेविज होत के जेविज लागत मुँ तमने एवी व्यक्तियों नाम आपूँचू के जेमना जिवन मा आमूल परिवर्तन थाई गयी होतो संक्राचारे न तो तमे जानों छोने संक्राचारे जी एक सामान्य गर ना बाढक हता एमनी मातानी एच्छा तमने परणावी अनने तमना बाढकोंने रमारवानी हती परन्तु संक्राचारे जी ए सन्सारन बंदनों बंदावानी माने स्पस्ट ना पाड़ी दि 10 तमने पोटाने भविश्यन लक्षन की करिं आ द्रस्ति कौन तेमने पोते केडवी होतो एमना जीवननी रूप रेखा जाते तैयार करी हती पछी बिजा बदानी तेमने मदद मड़ी हती सर्वाग तो तेमने जाते ज करी हती अने सामान्य संकर भगवान संकराचारे जी बनी गया एमने साक्षात संकर भगवाननों अउतार मानुआ मावेचे जो आदी संकराचार्य पोता ना द्रस्टिकोन ना बदली होत पोतानी जीवानी रित न बदली होत तो एमनी मातानी इचा प्रमाने आज सामान्य ग्रहस्थनु जीवन जीव्या होत तेक सामान्य पंडित होत परं भगवाने दरेक मान्वीने लायक बनावेयोच। एदारे तो पोतानी जातने बदली शकेच। विवेकानन्द एक सामान्य विद्ध्यार्थी एता। परती भावनों मां एमनी गनत्री थती ना आती। घर नी स्थिती पन बौज नाजू कती। तेमना पितास्त्री लक्षय और एमना जीवन ना उदेशय न ते वो बदली नाक्षय। एप्रमाने जीवन मा चालया पन खरा। द्रश्टी कोन बदलवानों फेसलो एमने करयो तो ये रामकृष्ण परमंस साथे ते वो जोडाई गया। तो रामकृष्ण परमंस से तेमने मदद करी। ना ए आगे हूँ ना थी रामकृष्ण जो बदाने मदद करता तो है मने पासे तो हज्जारों सिश्यो आउता हाता और हज्जारों दिक्सा लेता हाता अच्जारों मांस सिश्य कईन वाता परन्तु मात्र एकज व्यक्ति स्वामी विवेकानन्द बन्या तो रामकृष्ण परमंशनी कृपा मात्र एक परज वर्षी हती ना कृपा तो बधा पर वर्ष्थी हती और बधा पर सर्खी वर्ष्थी हती परन्तु बधाय पोतानी जातने बदली नहती जारे पोताने अंदर थी बदल्या, एनो द्रस्टी कोन बदलो एनी विचारधारा बदली, तो क्या थी क्या पोँची गया, द्रस्टी कोन अने विचारधारा बदलनार ने बधाज मदद करेच, तमारू लक्ष शिद करवा, दुनियामा मदद करनार ने कोई कमी न थी, पन पोते पोतानी मदद थी बदलावू पड़े, सुधर्मू पड़े, तो तमने बदा मदद करशे, बिजा कोने मदद मड़ीच, सदन्नु नाम साम्बलीच, ते केवो माना सतो, ते कसाहीनो दंदो करतो हतो, पवित्र 60 ग्राम ना पत्थर थी, ते मास तोली तोली ने वेचतो हतो, प काकार थी गयो, तो भगवान ना भक्तों मा सदन्न कसाई सर्व स्रेष्ट भक्त गणावाला गयो, मन हस्थिती बदलाई जाये, तो परिस्थिती आपों आप बदलाई जायेच, पहला जेमने लोको न फ्रतनी द्रश्टी थी जोता हता, तेमने प्रणाम करवाला गया, लोको तेना थी डरता हाता, तेने धिकारता हाता, बाडकों ने छाना राखवा पने नू नाम लेता हाता, परन्तु एने पोता ने जारे शुधारी लिधी तो संत वालमीकी बनी गया, रुशी बनी गया, यमनु जीवन एटलू महान बनी गयूं कि भगवान रामने सिता मा पोताना संतानों ना सिक्षन अने संस्कार माटे उच्छेर माटे एवालमी कीजी ना आस्रम मा मोक लिया। पोतानी जातने बदली तो ये वेशिया आमर पाली वेशिया ने बदले भगवान बुद्नी बेटी बनी गईचे दीकरी बनी गईचे एस या खंडना मोटा भागना देशों माँ धर्म प्रचार माटे फरीवडी चे मैला संगठनी द्रस्तिये याने केट-केटू काम करियो अब बदू केवी रिते बनियो एने पोताने बदली नाखी अने एनो काया कल्प थही गयो काया कल्प तमारी अंदरना विचारोंने बदलवाथी थायेचे तमारी जीवन पदतीने बदलवाथी थायेचे सिधानतोंने बदलवाथी थायेचे तमारा स्थोड सरेरने काया कल साथे कोई लेवा दिवा न थी आंत्री काया कल्पन विद्या प्राचिन काड मा पन हती अत्यारे पन छे औने भविश्य मा पन रहे से द्रुवे एक राजकुमा रतो राजाओने गणा बारको होएच एक ने खोडा मा बेसाड़ो औने बिजाने खोडा मा थी उतारी मुग्य परिवारमा बनती आ एक सामान्य घटना आती आ घटना थी द्रुवे पूताने जीवनदारा बदली नाखी एने कयूं जो राजकुमारज बनुँ होए तो भगवानना राजकुमार केम नहीं बस निश्चे करयो मा ये प्रेरना आपी औने नारत जी ये मारग बतावी निश्चे करयो मदद सामे थी मड़ी गई नारत जी द्रुवे ना बिजा भाई बेन पासे केम न गया कारण के जे मानस पोतानो निश्चे पोते जाते करेचे येने बदाज मदद करेचे आवात सोट का साचीज प्रहलाद येना दैत्य बापना कहया प्रमाने जो चाले हो तो ते पना जे राक्षश सजोत बाप दादा जे काम करता आवया ते प्रहलाद पन करत परंतु प्रहलादे ए परंपरान तोडी चे पोताने विचारधारा बदली चे अने इतियास मा आमर बनी गयो चे गुरु नानक ना पिता पनी चे ताहता के नानक वेपारी बने पने हमने पूजे छे, नानक नो काया कल्प थाई गयो, नानक शंत बनी गया, महान बनी गया, सिवाजी ना पिताजी शैनी कता, पन सिवाजी नी प्रबर इच्छा औने मनो बढ़ती छत्रपती सिवाजी बनी गया, चानके चंद्रगुप्त नी प्राग पात्रता जोई, अने एमनी अंदर मना स्थिती ने बदलाती जोई, चंद्रगुप्त ने क्या थी क्या पोहचाडी दिदा, एतो तुमें जानों छो, गांधी जी पनेक सामान्य वेकिल अता, परन्तु जारे एमने निष्चे कर्यो, कि म महात्मा गांधी बनी गया, लाखो मानसों ने दिशा बनावनार बनी गया, खरे खरावुँ बन्यू के वीरिते, भगवाने बनावी दिदा, ना, तो भाग्याना जोरे बनी गया, ना, एमने पोतानों काया कल्प करी नाख्यो, जीवन ननी पद्धती बदली नाखी, नकी करिऊ, के लोकों ना दुख दूर करवा, कैक महान कारे करमूँ छे, तो ए बुद्धनों काया कल्प थे गयो, अने ए बुद्ध भगवान बुद्ध बनी गया, उपर ना उदाहरनों एतला माटे आप्या, के तेमे तमारी जातनों काया कल्प करी सको छे, तमारी मर्ज बिलवान इच्छा होए, तो तमे शुर्दासन उदारन पर तमारी सामे छे, बिलवा मंगड नामनों कामी मान सतो, परंतु काया कल्प थे जता, आद्ध ड़ा बिलवा मंगड ने भगवान लाकडी पकड़ी न ले ने जता हाता, अने एज बिलवा मंगड शुर्दास संत तरीके अमर्थ है गया तुलसिदास नी पाचली जिन्दगी पन के वी हती पत्नी ना मोहमा अंध बनी न मड़दाने तरापो औने सापने दोरणू समझी ये पत्नी पासे पहुँची गया आता पत्नी ये कयों के जेटलो प्रेम तमें मने करो छो एटलो प्रेम जो तमें चंदन गस्ता आता तो राम भगवान एचंदन नू तिलक करता आता भगवान राम तुलसिदास ने तिलक करता अने स्री कृष्ण भगवान सूर्दास नी लाकडी पकडी न जता आता आता आउं बनी शके खरो हाँ बनी शके इतला माटेज में तमने सांती कुणिमा बोला दर्दिये धवा खावी पड़े, चरी पाडवी पड़े, शिकित्चा करनार वईद बिजा होये छे तमें तमारा गया जनमना कुछ संस्कारोनी कांचरी उतारी ने फेकी दो भक्ती द्वारा सुसंस्कार ना रस्ता पर प्रहत्न पूर्वक चालो सुसंस्कार रुपी बेडियो औने हतकरी तोडवा तमें प्रहत्न करशो तो मदद करवा माते जमें सांती कुञ बोला विये छी, विश्वास राख जो, आमें तमने जरूर मदद करी सो परंतु जो तमे एवू विचारो के अमारी मदद थी तमारी बधी मुश्केलियो दूर थी जैसे तो एवाद सक्य न थी बने भेगा मडीने कार्य करवू पड़ से तमें अमारा बतावेला रस्ताप पर चालो आमें तमने मदद करीशो आंजड़ा आने लंगड़ानी जेम एक बिजानी मदद थी नदी पार करीए तो परिश्थितियो बदलाई जसे अने जीवन जीवानी मजावी जसे काया कल्प नो आमारो मतलब एछे के आमें तमने मदद करीए अने तमें बदलाई जाओ आमें तमने स्रेष्थ जीवन जीवानी प्रेरणा आने बाड़ा पीशूं आने दबान करीशूं के तमारी पाचली जिंदगी बराबर नहती तमें तमारा जीवननी रिती निती बदलवा माटे द्रट संकल्प करो साहस करो महनत करो आमारा बताव्या मारगे चालो आमें तमने पूरी मदद करीशो विवेकानन्द ने रामकृष्ण परमंस से मदद करीएती उँ परमंस तो न थी पन विश्वास राख जो के तमें स्रेश्ठ व्यक्ति बनो एकली मदद हुँ जरूर करीशेकिस तमें तयार थे जाओ तमारू जीवन बदला से तो तें उँ शांदार बनी जैसे के तमें पोते पन आस्चरे चके थे जैसो तमें आई थी घरे जैसो तो त्यां घरवाडा पन अचमबा मा पड़ी जैसे तमने जो आवात मन्जुर होय तो तमें मकम मने तयार थे जाओ हिमत करो येना संगर्ष माते तयार रहो अने अनुशाषन पारवा सहर्ष तयार रहो अने पचिजुओ आपना जीवननों कायाकल्प थे जाये छे के नही ओम शांती मित्रो प्रकर स्वातंत्र सेनानी युगरुषी नुँँव अधिव्य प्रवचन आपनों आध्याक मिकायाकल्प करवा माते नूँछे महापुरुष्टरण ना आ पवित्र दिवस्वोमा आ गुरुदेवनुप्रवचन रुषी चिन्तरण चेनला माध्यम थी आपने पासे विना मूले पहुच्चू छे त्यारे आप सवने मारी नंब्रमी नंती छे कि आ प्रवच्चन ने अन्य गुरुपो मा फोर्वड करी मित्र सर्कल्स नही जनों मा गुरुदेवनी विचारदाराने जन जन सुधी पहुचाडवानों प्रहत्न करिये अने दैवी संस्कूरुती रुषी संस्कूरुती सत्यूगी संस्कूरुती लाववा मस्वभागी बनी आपनों महापूरस्टरण ने सार्थक बनाविये एज भावना साथे